जी दोस्तों, मैं हूं ishaq अब्बासी और आज की इस वीडियो में हम English structure के पेपर में पहले सेमेस्टर में पूछे जाने वाले MCQs जो कि फाइनल पेपर में पूछे गए थे, इनको डिस्कस करेंगे। इस वीडियो से बहुत सारे स्टूडेंट्स की ये कंफ्यूजन दूर हो जाएगी कि पेपर में MCQs कहाँ से और कैसे सेट किए जाते हैं। अब ज़्यादा टाइम ना वेस्ट करते हुए वीडियो को शुरू करते हैं। Let's begin. दोस्तों, सबसे पहले हम पहले MCQs की बात करते हैं। Strength is a dash noun. तो दोस्तों ये अब्स्ट्रैक्ट नाउन होता है क्योंकि ऐसी चीज़ें जिन्हें हमने सिर्फ उन चीज़ों के बारे में सुना होता है, ना कभी टच किया होता है ना देखा होता है, उन चीज़ों को हम अब्स्ट्रैक्ट नाउन कहते हैं। तो ऑप्शन बी यहाँ पर ठीक है। Lexical cohesion involves the use of words, तो हमेशा ये वर्ड्स पर ही मुश्तमिल होते हैं। सी ऑप्शन इसका ठीक है। लेक्सिकल कोहेशन में वर्ड्स का इस्तेमाल किया जाता है। तीसरा जो यहाँ पर MCQs है, a sentence which consist of one principal clause and one or more subordinate clauses expressing two or more thoughts is a dash sentence. तो दोस्तों जिसमें एक या एक से ज़्यादा सबऑर्डिनेट क्लॉजेज होती हैं वो कॉम्प्लेक्स सेंटेंस होते हैं। तो ऑप्शन बी इसका ठीक है। चौथा जो यहाँ पर MCQs है वो है dash verbs takes direct object. तो ट्रांजिटिव वर्ब ऐसी होती हैं जिनके बाद डायरेक्ट ऑब्जेक्ट का हम इस्तेमाल करते हैं। पांचवा MCQs है, every word of the Holy Quran is true, every is a dash pronoun. तो दोस्तों एवरी, ईच और दो तीन और कुछ प्रोनाउन है, इनको हम डिस्ट्रीब्यूटिव प्रोनाउन कहते हैं। तो jury is a dash noun. Jury दोस्तों जब चार या पांच जज जज जो होते हैं, जब वो इकट्ठे होकर किसी मुकदमे का फैसला सुनाते हैं तो उनके ग्रुप को जरी कहा जाता है। तो यहाँ पर ग्रुप की बात हो रही है, कलेक्टिव नाउन की बात हो रही है, तो मीन्स जरी जो है वो कलेक्टिव नाउन है, इसलिए इसका बी ऑप्शन ठीक है। Which language do you like, in this sentence the word which is an interrogative dash. तो दोस्तों जब भी किसी आ, सवाल को बनाने के लिए डब्ल्यू एच फैमिली वर्ड्स का यूज़ किया जाता है तो वहाँ पर इंटेरोगेटिव प्रोनाउन का इस्तेमाल किया जाता है। तो इसका ऑप्शन वन यानी ए जो है वो ठीक है। Dash verbs joins a subject to subject complement. तो लिंकिंग वर्ब ऐसी होती हैं जो कि सब्जेक्ट कॉम्प्लीमेंट को जोड़ती हैं, यानी is, are, am, was, were वगैरह। कुछ और वर्ब होती हैं जो कि लिंकिंग वर्ब के तौर पर काम करती हैं। मैं यहाँ पर लिख रहा हूँ, उम्मीद है कि आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल साबित होंगी। इनको भी आप याद कर लीजिए, ये भी लिंकिंग वर्ब होती है।
तो दोस्तों नौवां जो यहाँ पर हमारे पास MCQs है, I live in Bahawalpur is a dash sentence. Simple सी बात है और ये सिंपल ही सेंटेंस है, बी ऑप्शन इसका ठीक है क्योंकि कंपाउंड दो जुमलों पर मुश्तमिल होता है और कम्प्लेक्स जो होता है उसमें कोई ना कोई एक सब ऑर्डिनेट क्लास होती है। तो skimming is a dash technique, ज़ाहिर सी बात है रीडिंग टेक्निक है और इसके अलावा रीडिंग टेक्निक में इन्फ्रेंस आ जाता है और इसके अलावा जो है वो स्कैनिंग भी आता है। तो दोस्तों अगला जो यहाँ पर ग्यारहवां क्वेश्चन पूछा गया है इसमें लिखा गया है कि the patients will recover soon, soon is an adverb of. तो सोन जो है वो हमेशा टाइम के लिए इस्तेमाल होता है, वक्त के लिए। सोन कुछ देर बाद, कुछ दिनों बाद भी हो सकता है, कुछ लम्हों बाद भी हो सकता है। तो खैर टाइम के लिए ये रिप्रेजेंट करता है, तो इसलिए एडवर्ब ऑफ टाइम है। Run fast is a dash sentence. दोस्तों जब भी कोई जुमला पहली वर्ब से ही शुरू हो तो उसे हम इम्पेरेटिव सेंटेंस कहते हैं। यहाँ पर रन पहला ही वर्ब, पहला वर्ड ही पहली वर्ब है, तो मीन्स ये इम्पेरेटिव सेंटेंस है। तो anaphora is a dash reference. तो यहाँ पर जो पूछा गया है एनाफोरा जो होता है वो हमेशा बैक रेफरेंस होता है। यहाँ पर हम किसी वर्ड का मीनिंग देखने के लिए पीछे सेंटेंस में देखते हैं, तब जाकर उस वर्ड का मीनिंग हमें मिलता है, तो इसलिए इसका बैकवर्ड बी ऑप्शन जो है वो ठीक है। तो यहाँ पर जो चौदहवां हमारे पास MCQs है इसमें पूछा गया है कि verbal communication involve the use of words. इसमें भी वर्बल कम्युनिकेशन में ज़ाहिर सी बात है जब हम बोलते हैं तो वर्ड्स का इस्तेमाल किया जाता है, तो वर्बल कम्युनिकेशन में वर्ड्स इस्तेमाल होते हैं, ए ऑप्शन इसका ठीक है। तो पंद्रहवां यहाँ पर जो क्वेश्चन है इसमें पूछा गया कि dash verbs do not take direct object. तो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट जो लेती हैं वो ट्रांजिटिव वर्ब होती हैं और जो डायरेक्ट ऑब्जेक्ट नहीं लेती वो इंट्रांजिटिव वर्ब होती हैं। तो पंद्रहवें का ऑप्शन बी जो है वो ठीक है। और इसी तरह हम बात करते हैं the adjective of king is. दोस्तों इसका जो ऑप्शन ठीक जो है वो है सी, किंगली कहते हैं ऑब्जेक्टिव, सॉरी जो एडजेक्टिव होता है किंग का वो किंगले होता है और ये सी। तो यहाँ पर हमारे पास जो सत्रहवां MCQs है इसमें पूछा गया है कि permissive writing consist of the dash of the writer. तो दोस्तों चार किस्म की मेन टेक्निक होती है राइटिंग टेक्निक, उसमें जो परमिसिव राइटिंग होती है इसमें ओपिनियंस वगैरह के बारे में, लोगों की राय वगैरह के बारे में पूछा जाता है, तो इसका ऑप्शन ए ठीक है। तो cataphoric is a dash reference. Cataphoric जो होता है वो बिल्कुल एनाफोरिक के उलट होता है, इसमें हमें फॉरवर्ड देखना पड़ता है, किसी मीनिंग को देखने के लिए, किसी वर्ड के मीनिंग को देखने के लिए हमें फॉरवर्ड देखना पड़ता है, आगे देखना पड़ता है, तो इसका ऑप्शन बी जो है वो ठीक है। तो दोस्तों अगला जो हमारे पास तीन MCQs है इसमें पूछा गया है कि he is a man of parts.
तो a man of parts is a dash, तो यहाँ पर मैन ऑफ पार्ट्स ज़ाहिर सी बात है एक फ्रेज़ है, क्योंकि अगर क्लॉज होता तो इसमें कोई ना कोई हेल्पिंग वर्ब या वर्ब लाजमी होती, जो फ्रेज़ होती है उसमें हेल्पिंग वर्ब या वर्ब नहीं होती। तो खैर यहाँ पर ये फ्रेज़ ऑप्शन यानी भी सी ऑप्शन जो है वो ठीक है। तो 20 यहाँ पर जो MCQs है इसमें पूछा गया है कि this is the horse which runs fast, the underline words are dash clause. तो दोस्तों ये जो हैं ये एडजेक्टिव क्लॉज हैं, क्योंकि विच रन्स फास्ट यानी पीछे जो घोड़ा है उसके बारे में बताया जा रहा है, घोड़े की खासियत के बारे में बताया जा रहा है, तो इसलिए ये एडजेक्टिव क्लॉज है। Open the door, the correct change of voice is, passive voice की बात हो रही है यहाँ पर। ओपन द डोर जो इसका सही ऑप्शन जो होगा वो सी ऑप्शन है, let the door be open. तो अगला जो हमारे पास 22 MCQs है इसमें पूछा गया है कि what are you watching on TV. तो यहाँ पर दोस्तों वॉचिंग आईएनजी वाली फॉर्म का इस्तेमाल किया गया है। ज़ाहिर सी बात है, कहते हैं कि जब एक्टिव वॉइस में आईएनजी आता है तो कहीं ना कहीं हमें पैसिव वॉइस में भी आईएनजी लगाना होता है। तो तीनों ऑप्शन को अगर हम गौर से देखें तो यहाँ पर हमें जो पहला ऑप्शन है वो ठीक लग रहा है, व्हाट इज़ बीइंग, यहाँ पर बीइंग हमने साथ लगाया क्योंकि आईएनजी तो हमने इस्तेमाल करनी करनी है, तो पहला जो ऑप्शन ए है वो ठीक है। 23 MCQs है, I always brush my teeth, the correct change of voice is, इसमें जो सही ऑप्शन है वो हमारे पास है फर्स्ट ऑप्शन जो है ए ऑप्शन वो ठीक है, my teeth are always brushed, तो ये वाला जो ऑप्शन है ये बिल्कुल ठीक है। तो अगला जो हमारे पास डायरेक्ट इनटू इनडायरेक्ट यानी नरेशन से ये क्वेश्चन पूछा गया है, MCQs है, he said I am ill. तो दोस्तों इसका जो ये पास्ट में पूछा गया है तो इसलिए इसका जवाब भी पास्ट में होना चाहिए। तो यहाँ पर हम देखते हैं कि इसका कौन सा ऑप्शन ठीक है। तो बी ऑप्शन जो है ये बिल्कुल ठीक, क्योंकि जो अंदर वाला आई है वो बाहर वाले सब्जेक्ट के साथ चेंज हो जाएगा, तो इसलिए ही अंदर आ गया, और एम जो है वो पास्ट टेंस के हिसाब से चेंज हो जाएगा वॉज में, और इल वैसे का वैसा रह गया, तो इसका बी ऑप्शन जो है वो ठीक है। तो दोस्तों आखिरी MCQ जो हमारे पास है इसमें पूछा गया है कि she said I will never betray you, the correct change of the narration is. तो इसके जो करेक्ट चेंज सही जो होगा वो हम तीनों अगर ऑप्शन को ठीक से देखें तो हमें जो सही ऑप्शन लगता है वो सी ऑप्शन ठीक है, she said that she would never betray me. तो यहाँ पर ये कैसे पता चलेगा, अगर आपको ये डायरेक्ट इंटर इनडायरेक्ट नहीं आते तो मैं हल्की सी आपको यहाँ पर बता देता हूँ कि ऑप्शन क्यों ठीक है, क्योंकि डिटेल में जाएंगे तो बहुत ही गहरा एक टॉपिक है, इसको अच्छे से देखना पड़ेगा, लेकिन परेशान होने की ज़रूरत नहीं। हमारे चैनल पर डायरेक्ट इंटू इनडायरेक्ट पर वीडियोस पड़ी हुई, आप जाकर देख सकते हैं। तो यहाँ पर मैं आपको जो सी ऑप्शन है उसके बारे में बता देता हूँ कि ये कैसे ठीक है।
तो यहाँ पर हमने वैसे का वैसा she said लिख दिया और फिर डैट लिख दिया, आई को बाहर वाले शी के साथ चेंज कर दिया और जो विल वगैरह होता है उसको हम वुड में चेंज कर देते हैं। नेवर वैसे का वैसा आ गया, बैटरी वैसे का वैसा आ गया और यू जो है ये हमारे पास सेकंड पर्सन होता है और सेकंड पर्सन को बाहर वाले ऑब्जेक्ट के साथ चेंज किया जाता है। और बाहर अगर हमें she said के बाद कोई ऑब्जेक्ट नज़र नहीं आ रहा तो हमने किसी भी फर्स्ट पर्सन के साथ चेंज करना होता है, यानी आई और वी में से किसी एक पर्सन के साथ चेंज करना होता है। तो यहाँ पर आई के साथ चेंज किया गया है और आई की जो ऑब्जेक्टिव हालत होती है वो मी होती है। तो दोस्तों उम्मीद है कि आज की वीडियो आप लोगों को अच्छी लगी होगी। अपने दोस्त ishaq अब्बासी को अपनी दुआ में याद रखिएगा। अल्लाह हाफिज़, अल्लाह निगहबान, पाकिस्तान जिंदाबाद।